तो welcome है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। और जैसा कि आपका डिमांड था कि हमें ह्यूमन राइट्स का भी क्वेश्चन दीजिए, चलिए ह्यूमन राइट्स का आज क्वेश्चन करेंगे। और आज मोबाइल पे शूट हो रहा है, तो आप लोग बताइएगा कि मोबाइल से ज़्यादा आपको क्लियर सुनाई देता है, ज़्यादा दिखाई देता है ना लैपटॉप से, या फिर दोनों से, ठीक है। किसमें ज़्यादा बेटर तरीके से आपको वीडियो मिलता है ये भी आप लोग कमेंट में बताइएगा, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। अब देख लेते हैं, तो जो भी लोग गेस पेपर नहीं खरीदें खरीद लीजिएगा, ठीक है। और आज हम लोग करने वाले हैं MDC paper 3F human rights यानी कि मानवाधिकार का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में सब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे। तो गेस पेपर खरीद लीजिएगा अगर अभी तक आपने नहीं खरीदा है, मार्केट में आ गया है, चालीस रुपया के आसपास, पैंतीस या चालीस रुपया दाम है, ठीक है। देख लेते हैं, तो इसमें आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। हालांकि ऑब्जेक्टिव आपके एग्जाम में मात्र पाँच क्वेश्चन ही आएगा, ठीक है। चलिए, तो पाँच क्वेश्चन अगर आ जाएगा, अगर मैच कर जाता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव पकड़ लेंगे ना तो उससे सब्जेक्टिव भी आपका सॉल्व होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, कौन सा मूल्य सभी व्यक्तियों के प्रति सम्मान और उनके अंतर्निहित मूल्यों पर जोर देता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गरिमा। और ये गरिमा जो वर्ड है आपका भारत के संविधान में उल्लेख है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हालांकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट रहेगा वो मैं आपको बोल दूंगा, ठीक है। स्वतंत्रता का मूल्य मुख्यतः किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वतंत्रता, मतलब फ्रीडम, यानी कि उत्पीड़न से मुक्त होने और स्वतंत्र रूप से काम करने का अधिकार है, ठीक है। यानी कि कोई आप पे शोषण नहीं कर सकता है, अत्याचार नहीं करेगा और आप स्वतंत्र रूप से काम कर सकें, ठीक है, फ्रीली। तो ये आपका स्वतंत्रता का मुख्य रूप है, से संबंधित है, और ये भी आपका इम्पोर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे अगला क्वेश्चन, कौन सा मूल्य यह सुनिश्चित करता है कि सभी व्यक्तियों को समान अवसर मिले और उनके साथ भेदभाव न हो, ठीक है। तो ये आपका इम्पोर्टेंट है और इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा। इसे बोलते हैं हम लोग इक्वलिटी यानी कि समानता, ठीक है। समानता का अधिकार यह एक प्रकार का हमारा मौलिक अधिकार है और इसमें क्या बोला गया है कि चाहे आप किसी भी जाति से हो, किसी भी धर्म से हो, प्रत्येक व्यक्ति को समान अवसर मिलेगा, चाहे सरकारी नौकरी की बात करें या फिर प्राइवेट सेक्टर में बात करें या फिर कोई भी योजना हो, सभी को समान अवसर मिलेगा और उनके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो ये आपका कैसा अधिकार है? समानता का अधिकार है, ठीक है, राइट टू इक्वलिटी, और ये एक मौलिक अधिकार है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट है उसे मैं आपको बोल दूंगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, न्याय के मूल्य का प्राथमिक केंद्र बिंदु क्या है? न्याय का जो मूल्य है उसका मेन मकसद क्या होता है? तो पहला है अधिकारों की सुरक्षा और गलतियों की सजा में निष्पादन, ठीक है। और तो <clears throat> मतलब जस्टिस क्या होता है? न्याय। तो अधिकारों की सुरक्षा, जब भी हमारा कोई अधिकार हो छीनता है कोई व्यक्ति तो हम लोग कहाँ जाते हैं? न्याय के लिए, न्यायालय जाते हैं, कोर्ट जाते हैं। या फिर गलती होती है तो उसकी सज़ा कहाँ मिलती है? तो कोर्ट में मिलती है। आप लोग इसे भी देख सकते हैं, सज़ा कौन देगा? कोर्ट देगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट नहीं है। और कोर्ट कितने प्रकार के होते हैं ये चीज़ जान लीजिए। देखिए, एक होता है आपका अनुमंडल कोर्ट, ठीक है, अनुमंडल पे कोर्ट होता है, और यही आपका जिला लेवल का कोर्ट होता है, अनुमंडल और जिला लेवल का कोर्ट। जिला पे दो कोर्ट होता है, एक अनुमंडल स्तरीय कोर्ट और एक जिला स्तर का, जिसको सिविल कोर्ट बोलते हैं, ठीक है। तो जनरली कोर्ट को जो है चार भागों में बांटा गया है। पहला एक होता है सिविल कोर्ट, जिसको हम लोग बोलते हैं अधीनस्थ न्यायालय, ठीक है, सिविल कोर्ट, अधीनस्थ न्यायालय या फिर सत्र न्यायालय, ठीक है, पहला जो जिला लेवल पे होता है। दूसरा एक होता है हाई कोर्ट, जो कि राज्य लेवल पे होता है, ठीक है, हाई कोर्ट। हम लोग का हाई कोर्ट कहाँ पे है? रांची में। कब स्थापना हुआ? पंद्रह नवंबर 2000 को, ठीक है। एक होता है हाई कोर्ट। वर्तमान समय में पूरे देश में, भारत में 26 को हाई कोर्ट है, ठीक है। Next civil court. Civil court से जब कोई मामला नहीं सुधरता है तब वो हो जाता है हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट में भी अगर मामला नहीं निपटा तब वो जाएगा सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। कहाँ जाएगा? Supreme court. Supreme court नहीं हट रहा है, चलिए। तो सुप्रीम कोर्ट हिंदी में बोलते हैं इसको अधीनस्थ न्यायालय, इसको बोलते हैं उच्च न्यायालय, और इसको बोलते हैं उच्चतम न्यायालय। उच्चतम मतलब हाईएस्ट, ठीक है। और उच्चतम नहीं तो सर्वोच्च न्यायालय भी इसको बोल सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट को सर्वोच्च न्यायालय या फिर उच्चतम न्यायालय, ठीक है। तो तीन को कोर्ट होता है देश में। और एक चौथा मैंने बताया चार, तो चौथा जब किसी देश को किसी दूसरे देश से झगड़ा हो जाता है, लड़ाई हो जाता है, उस समय उसका याद किया जाता है, और वो है आपका अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय उसको बोलते हैं international court of justice. International short में मैं लिखता हूँ कोर्ट ऑफ जस्टिस, ICJ, ठीक है। और यह जो है आपका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस कहाँ पे स्थित है? तो ये आपका नीदरलैंड एक देश है, उसकी राजधानी है हेग, ठीक है, द हेग, हेग में अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट स्थित है, ठीक है। तो ये जनरली चार प्रकार का कोर्ट आप लोग याद रखिएगा। ये मैं आपको अपने नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। कल दिन अगर आपका केस फौजदारी हो जाता है, हालांकि नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो आपको काम देगा। चलिए, या फिर बेसिक नॉलेज कोई पूछ भी ले तो भी आपको काम देगा, आप अपने बच्चों को बताएंगे। <laughs> चलिए अभी आप खुद सीख लीजिए, उसके बाद बच्चों को बताएंगे।
तो अगला क्वेश्चन है हमारा, अधिकारों की सुरक्षा और गलतियों की सजा में निष्पक्षता यानी कि बिना किसी का पक्ष लिए। प्रश्न, मानव अधिकारों का अध्ययन करने का क्या महत्व है? ये गलत है यार, आधा यहाँ पे प्रश्न है, आधा सॉरी ये प्रश्न है, मुझे भी लगा कि दो को प्रश्न, सॉरी ठीक है एक ही प्रश्न ये है। मानव अधिकारों का अध्ययन करने का क्या महत्व है, हमें क्यों करना चाहिए मानव के अधिकारों का अध्ययन, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा व्यक्तियों की बुनियादी स्वतंत्रता, सुरक्षा और संवर्धन के लिए, ठीक है। और डी नंबर है आपका, यही आंसर है, तो और फिर फालतू में टाइम वेस्ट काहे करेंगे, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, मानव अधिकारों की किस पीढ़ी में नागरिकता और राजनीतिक अधिकार शामिल है, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो मानव अधिकारों की पहली पीढ़ी में ये आपका नागरिकता यानी कि सिटीजनशिप और पॉलिटिक्स, ठीक है, यानी कि राजनीतिक अधिकार शामिल है, ठीक है। सिटीजनशिप राइट्स एंड आपका पॉलिटिकल राइट्स किस आ, आ, क्या बोलेंगे, किस श्रेणी में आते हैं, इंग्लिश में क्या बोलेंगे यार, हाँ किस जनरेशन में आते हैं, तो फर्स्ट जनरेशन में आता है, प्राइमरी जनरेशन में, ठीक है। कौन कौन से अधिकार, तो यहाँ पे पूछ सकता है कि पहली पीढ़ी में कौन कौन से अधिकार दिए गए हैं मानव अधिकारों में, तो पहली पीढ़ी में नागरिकता और राजनीतिक, इंग्लिश में सिटीजनशिप एंड पॉलिटिकल राइट्स दिया गया है, ठीक है। अगला देखते हैं क्वेश्चन है हमारा, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक, कौन कौन से, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार मानव अधिकारों की पीढ़ी क्या हिस्सा है, यह भी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए पहली पीढ़ी में दो गो है, नागरिकता और आपका पॉलिटिकल राइट्स। दूसरी पीढ़ी में आपका तीन गो अधिकार है, ठीक है, आर्थिक यानी कि इकोनॉमिक पैसा वाला, दूसरा है सामाजिक यानी कि जो हम लोग समाज सोसाइटी में रहते हैं, और तीसरा है सांस्कृतिक यानी कि जो अभी हमारा कल्चर है, ठीक है। तो ये तीन गो अधिकार दिया गया है दूसरी पीढ़ी में, ठीक है, नोट करते चलिएगा। पहली पीढ़ी दो गो अधिकार, नागरिकता और राजनीतिक, ठीक है। दूसरा पीढ़ी आर्थिक और सामाजिक सांस्कृतिक दूसरी पीढ़ी में, ठीक है, यह भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन हमारा, मानव अधिकारों की तीसरी पीढ़ी में किस प्रकार के अधिकार शामिल है, यह भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें हो जाता है हमारा कलेक्टिव राइट्स यानी कि सामूहिक अधिकार, ठीक है, जो मानव अधिकार है उसकी तीसरी पीढ़ी में सामूहिक अधिकार शामिल है, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला आता है हमारा यहाँ पे, मानव अधिकारों की किस पीढ़ी में व्यक्तिपरक अधिकार जैसे डिजिटल गोपनीयता और आनुवंशिक डेटा संरक्षण शामिल है, ठीक है, ये भी आपका इम्पोर्टेंट है। यानी कि जो हम लोग आजकल मोबाइल वगैरह चलाते हैं, कंप्यूटर वगैरह चलाते हैं, तो वो पीढ़ी का बात किया जा रहा है, चौथी पीढ़ी जो अभी हम लोग क्या चल रहा है, ठीक है, चौथी पीढ़ी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा यहाँ पे विविधता में एकता, यानी कि हमारा बहुत आ, हमारे देखिए देश में बहुत सारे धर्म, जाति, संप्रदाय, भाषा सब अलग है, कुछ भी सेम नहीं है, ठीक है। हम लोगों के बीच में भाषा वगैरह सब कुछ, हर स्टेट का अपना भाषा है, हर व्यक्ति अपना ढंग से कपड़ा पहनता है, अपना अपना जाति धर्म, फिर भी हमें एक एकता है। क्या एकता है? कि हम भारतीय हैं, ठीक है। तो विविधता में एकता का मूल आ, क्या बढ़ावा देता है, ठीक है। तो लोगों के बीच मतभेदों का जश्न मनाना और उनका सम्मान करना, यहाँ पे <clears throat> क्या बढ़ावा देता है, यहाँ पे होना चाहिए इसका राइट आंसर राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देता है, ठीक है। संस्कृति के बीच एकरूपता, अल्पसंख्यक लोगों के बीच मतभेदों, राइट आंसर होना चाहिए यहाँ पे, आप लोग लिख लीजिएगा, राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देता है, विविधता में एकता राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देता है, ठीक है। <clears throat> हालांकि ये क्वेश्चन नहीं आएगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, कौन सा दस्तावेज सूचना तक, कौन सा दस्तावेज सूचना तक पहुंच के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में पुष्टि करता है, ठीक है। तो देखिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इसको हम लोग बोलते हैं मानव अधिकारों के सार्वभौमिक घोषणा, ठीक है। मानव अधिकारों के सार्वभौमिक घोषणा, यह जो है एक मौलिक अधिकार में आपकी तक सही अधिकार पहुंचे, सही रूप से जो है इन्फॉर्मेशन पहुंचे, ये आपका अधिकार दिया गया है, ठीक है। मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा क्या है, आरटीआई, राइट टू इन्फॉर्मेशन, उसके तहत जोड़ा गया है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय प्रसंविदाओं में मानव अधिकारों से संबंधित कौन सी दो प्रमुख संधियां शामिल हैं, ठीक है। तो ये जो दो इम्पोर्टेंट इंटरनेशनल लेवल पे मानव अधिकार को लेकर बनाया गया है, ये आपका है आई सी सी पी आर और आपका आई ई सी एस पी आर, ठीक है। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, कौन सा सम्मेलन आ, कौन सा सम्मेलन विशेष रूप से महिलाओं के विरुद्ध मतभेदों को समाप्त करने पर केंद्रित है, ठीक है। कौन सा सम्मेलन महिलाओं के विरुद्ध मतभेद को समाप्त करता है, ठीक है। तो पहला है मानवाधिकारों के सार्वभौमिक घोषणा, और दूसरा है नागरिक और राजनीतिक अधिकारों के अंतर्राष्ट्रीय वाचा, नहीं यार, महिलाओं के विरुद्ध सभी प्रकार के मतभेदों के उन्मूलन पर कन्वेंशन, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, महिलाओं के विरुद्ध सभी प्रकार के भेदभाव का उन्मूलन, ठीक है। हालांकि क्वेश्चन देखने से ही आपको आंसर मिल गया होगा। अगला है बाल अधिकारों पर कन्वेंशन किस वर्ष अपनाया गया, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसका यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, ठीक है, ये हो जाएगा बाल अधिकारों पर कन्वेंशन किस वर्ष अपनाया गया है? यार ये सब ऑप्शन हमको तो गलत ही लग रहा है रे यार, ठीक है। देखिए यहाँ पे सभी ऑप्शन जो दिया गया है मतलब इसका राइट आंसर ये गलत है। राइट आंसर होगा 20 नवंबर उन्नीस सौ नवासी, ठीक है, इसका राइट आंसर होगा। आगे देख लेते हैं, मैं जल्दी जल्दी बोलता हूँ क्योंकि बहुत धीरे धीरे मैं बोल रहा हूँ। मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा के अनुसार मौलिक मानव अधिकार क्या माना जाता है? ठीक है, तो ये आपका काम करने का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, अभिव्यक्ति का अधिकार, उपरोक्त सभी। देखिए किसी भी ऑप्शन में अगर आपको ऐसा दिखने को मिले उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ these, तो इसको मारिएगा क्योंकि वही आपका ऑप्शन सही होगा। किसी भी प्रश्न में अगर ऐसा देखने को मिल जाता है उपरोक्त में सभी, इसको सरकारी ऑप्शन बोला जाता है और सरकारी ऑप्शन को छोड़ा नहीं जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, कौन सी संधि आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों पर जोर देती है? ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका आर्थिक सामाजिक। यहाँ पे देखिए नाम सही है आर्थिक सामाजिक सांस्कृतिक, तो यहाँ से भी आप लोग मिला लीजिए आर्थिक सामाजिक सांस्कृतिक अधिकार, ठीक है, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखते हैं नेक्स्ट आपका यहाँ पे क्वेश्चन है, व्यक्ति के जीवन स्वतंत्रता और सुरक्षा का अधिकार किस दस्तावेज के तहत संरक्षित है? व्यक्ति के जीवन स्वतंत्रता और सुरक्षा का अधिकार, ठीक है, तो देखिए ये सभी आपका मानव अधिकारों के सार्वभौमिक घोषणा के अंतर्गत आता है। ये जो क्वेश्चन है कि मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा से आप क्या समझते हैं, इसको सब्जेक्टिव में नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट आपका यहाँ पे अगला क्वेश्चन, कौन सा सम्मेलन सत्रहवां सॉरी कौन सा सम्मेलन सत्रह वर्ष से कम आयु के व्यक्ति को अधिकार पर केंद्रित है? सत्रह वर्ष, ये गलत है, सत्रह वर्ष नहीं होगा, चौदह वर्ष है, ठीक है। कौन सा सम्मेलन चौदह वर्ष से कम आयु के व्यक्तियों के अधिकार पर केंद्रित है? ठीक है, तो चौदह वर्ष वहाँ पे कर लीजिएगा, बाल अधिकार सम्मेलन, ऑप्शन सी। आगे देख लेते हैं, हालांकि इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला है हमारा यातना और क्रूर अमानवीय या अपमानजनक उपचार या दंड से मुक्त किस अनुबंध के तहत संरक्षित है? तो ये आपका नागरिक और राजनीतिक अधिकार पर अंतर्राष्ट्रीय वाचा इससे संबंधित है, हालांकि इंपॉर्टेंट नहीं है। ये जो क्वेश्चन सेट किया है ये क्वेश्चन लग रहा है एलएलबी का स्टूडेंट का है, मजाक नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। मेरा एक दोस्त जब हम लोग पॉलिटिकल साइंस से दोनों ग्रेजुएट हुए तो वो एलएलबी करने लगा, तो कभी कभी हम देखते थे उसका सब्जेक्ट, तो यार एकदम इसी टाइप से क्वेश्चन था, ठीक है। तो ये ऐसा क्वेश्चन जो एलएलबी लेवल का है। अगला आपका यहाँ पे क्वेश्चन है, गैर भेदभाव का सिद्धांत किस मानवाधिकार साधन की आधारशिला है? ठीक है, गैर भेदभाव का सिद्धांत किस मानवाधिकार की आधारशिला है? तो देखिए सरकारी ऑप्शन है उपरोक्त सभी, इसको टिक लगाइए और आगे बढ़िए। बाकी आप लोग पढ़ लीजिएगा, मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में इसको पिन कर दूंगा, ठीक है। और हाँ क्या बताऊं यार, मुझे कुछ काम आ गया है, ठीक है, अदरवाइज मैं सब कंप्लीट करा देता हूँ। बीस मिनट तक करवा दें, चलिए पाँच मिनट और रुक लेते हैं जितना होगा, ठीक है।
देखते हैं तो अगला हमारा यहाँ पे क्वेश्चन कहाँ था, ये उपरोक्त सभी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय संविधान में प्रत्येक नागरिक के लिए मौलिक अधिकार के रूप में निहित है? ठीक है, तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मानव अधिकार। ठीक है, मानव अधिकार एकदम आपका नोट कर लेना है। ठीक है, भारतीय संविधान में नागरिक के लिए मौलिक अधिकार के रूप में निहित है, तो यहाँ पे मौलिक अधिकार के रूप में निहित है, इसका मतलब यह नहीं कि आप मौलिक अधिकार को मारिएगा, इसका हो जाएगा मानव अधिकार। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की गारंटी किस भाग के अंतर्गत दी गई है? ठीक है, तो देखिए भारत का जो संविधान है इसमें टोटल कितने भाग है मालूम है आपको? देखिए इसको थोड़ा सा नोट कर लीजिए क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, भाग तीन में आता है, और जब संविधान बना था तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, वर्तमान में चार सौ सत्तर गो है। ठीक है, पहले भाग था हमारा बाईस को, अभी भाग है पच्चीस को, और सॉरी भाग, हाँ भाग पहले बाईस था अभी पच्चीस है। ठीक है, पहले जो अनुसूची थी वह आठ थी, अभी कितने हैं बारह हैं। ठीक है, और टोटल अभी कितना है पच्चीस गो, और यह किसमें आता है तो भाग तीन में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा भाग तीन। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, भाग दो में नागरिकता आता है, भाग एक में राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों का बंटवारा वगैरह रहता है। ठीक है, भारतीय संविधान के किस भाग में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत सूचीबद्ध किए गए हैं? तो भाग दो इसका राइट आंसर होगा, लेकिन भाग दो में आपका नागरिकता भी आता है। ठीक है, और वो अक्सर पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है आपका भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों और मौलिक कर्तव्यों के बीच क्या संबंध है? तो मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्यों के बीच में क्या संबंध है? तो वे परस्पर जो है एक दूसरे के सदृश हैं, मतलब एक जैसा एकदम लगता है। मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य एक जैसा एकदम लगता है। ठीक है, यानी कि वे एक दूसरे से स्वतंत्र हैं, नहीं यार, वे परस्पर एक दूसरे को मजबूत करते हैं। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक दूसरे को मजबूत करते हैं। मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है? तो अगर पूछे आपके पास कि कितने भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार दिए गए हैं, तो टोटल छः गो मौलिक अधिकार दिया गया है। चलिए मैं ही बोलता हूँ कि पढ़ाई में कभी जल्दीबाजी नहीं करना चाहिए, और आज मैं खुद <laughs> नहीं करूँगा जल्दीबाजी। चलिए आराम से करते हैं, कोई हड़बड़ी नहीं है। ठीक है भाई, चलो थोड़ा सा लेट जाएंगे वो सही रहेगा। मौलिक अधिकार जो है हमारा टोटल कितना है, छः गो है। ठीक है, और ये कहाँ से लिया गया है? तो मौलिक अधिकार लिया गया है वही अमेरिका से। ठीक है, अमेरिका से लिया गया है मौलिक अधिकार। और ये जो मौलिक कर्तव्य है कहाँ से लिया गया है? वही जहाँ पे आप लोग सात हज़ार में बात चलाते हैं, रसिया से। ठीक है, तो अरे यार सात हज़ार लिख रहे हैं, <laughs> सॉरी मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। तो मौलिक कर्तव्य लिए गए हैं आपका रूस से, ठीक है। देखिए मेरी बातों को सीरियसली मत लीजिएगा, मैं मजाक में बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे ये रूस से लिया गया है मौलिक कर्तव्य और इनकी संख्या है ग्यारह गो, ठीक है। मौलिक अधिकार लिया गया है अमेरिका से और इनकी संख्या है छः गो, ठीक है। और ये एक दूसरे को मजबूत करते हैं, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, हालांकि पूछेगा नहीं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान के तहत मौलिक कर्तव्य नहीं है? देखिए सभी बच्चों के लिए सार्वभौमिक शिक्षा सुनिश्चित करना, ये मौलिक अधिकार नहीं, सॉरी मौलिक कर्तव्य नहीं है, ये एक मौलिक अधिकार है, ठीक है। मौलिक अधिकार है ये, मौलिक कर्तव्य नहीं है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। बाकी सभी आपके मौलिक कर्तव्य हैं, ठीक है। मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार दोनों अंतर है। मौलिक अधिकार जो आपको कोर्ट दे आ, मतलब मौलिक अधिकार को वो अधिकार दिया गया है आपको जिससे आपको कोई नहीं छीन सकता है, कोई नहीं, मतलब कोर्ट भी आपको छीन नहीं सकता है मौलिक अधिकार, ठीक है, क्योंकि वो संविधान है। और भारत में सबसे ऊंचा कौन होता है मालूम है? ना संसद सबसे ऊंचा है ना कोर्ट, सबसे ऊंचा है संविधान, क्योंकि कोर्ट जो चलता है ना, ठीक है, वो भी आपका संविधान के हिसाब से चलता है, ठीक है। तो सबसे ऊंचा संविधान है और मौलिक अधिकार को कोई नहीं काट सकता है, जो अधिकार दिया गया है उसे आपको कोई नहीं छीन सकता है, कोर्ट भी नहीं छीन सकता है, ठीक है। चलिए तो अगला क्वेश्चन क्या है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक और आर्थिक न्याय सुनिश्चित करना, ठीक है। सामाजिक और आर्थिक न्याय सुनिश्चित करना, ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा। और एक क्वेश्चन आता है यहाँ पे कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस देश से लिया गया है? तो ये आपका आयरलैंड से लिया गया है, ठीक है। कहाँ से? आयरलैंड। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जीवन और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की गारंटी देता है? ठीक है, तो देखिए भारत के संविधान का अनुच्छेद चौदह, कहाँ गया अनुच्छेद चौदह यार, अनुच्छेद चौदह यहाँ पे मार लीजिएगा, एक मिनट, जीवन है ना, सॉरी अनुच्छेद इक्कीस होगा। यहाँ पे कोई भी ऑप्शन इसका सही नहीं दिया है, जो राइट आंसर दिया है ऑप्शन इक्कीस होगा, ठीक है। जीवन का अधिकार अनुच्छेद इक्कीस होता है, ठीक है। कहाँ गया भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा की गारंटी देता है? अनुच्छेद इक्कीस इसका राइट आंसर है, ठीक है, ग्यारह नहीं है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो अगला है हमारा मानव अधिकारों की रक्षा की न्यायपालिका की भूमिका में निम्नलिखित शामिल है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मौलिक अधिकारों की व्याख्या और उन्हें कायम रखना, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका यहाँ पे भारत में कौन सी संस्था मौलिक अधिकारों की रीट के माध्यम से सीधे लागू कर सकती है? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यायपालिका मतलब कोर्ट, ठीक है। न्यायपालिका या न्यायालय, इसका जो भी आंसर होगा राइट आंसर हो जाएगा कोर्ट, ठीक है, इंग्लिश में कोर्ट। आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका भारतीय संविधान में अनुच्छेद 21 का क्या महत्व है? तो अनुच्छेद 21 जो है क्या बोला गया है, यह रीट के माध्यम से मौलिक अधिकारों का प्रवर्तन का है और धर्म स्वतंत्रता, आपातकाल, अल्पसंख्यक, ठीक है, ठीक है, और साथ में आपका जीवन का अधिकार भी देता है, ठीक है। अगला है हमारा यहाँ पे भारत में, अच्छा बोलिएगा एगो अनुच्छेद में ऐसा कैसे हो सकता है कि दो गो चीज शामिल है? हाँ हो सकता है, क्योंकि वहाँ पे 21 है, फिर आपका 21 का ए होगा, 21 ए, 21 बी, ठीक है, समझ रहे हैं ना। जैसे हम लोग मैथ में पढ़ते थे ना प्रश्न वाली 1.1, 1.2, एक्सरसाइज 1.3, वैसी तरह से मौल एगो अनुच्छेद के अंदर बहुत सारा वहाँ पे सब डिवीजन किया गया है, ठीक है। 21 का ए, 21 का एक क, 21 का एक क ख, ऐसा बहुत है यार, ठीक है। अगर आप कभी संविधान को देखिएगा, मतलब थोड़ा सा भी देखिएगा ना, गूगल से बुक वगैरह मंगवा के ऑनलाइन बुक, ठीक है, तो आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आपका भारत में अल्पसंख्यक के अधिकारों की सुरक्षा के लिए कौन सा आयोग जिम्मेदार है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए अल्पसंख्यक है, इंग्लिश में बोलते हैं माइनॉरिटी, तो अल्पसंख्यक आयोग इसके लिए जिम्मेदार है, ठीक है, अल्पसंख्यक आयोग, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, भारत के राष्ट्रपति, ठीक है, भारत के राष्ट्रपति करते हैं। अगला है हमारा यहाँ पे भारत में मानवाधिकारों को बढ़ावा देने में गैर सरकारी संगठन की क्या भूमिका है, ठीक है, तो राइट आंसर है कि वे सरकारी कार्यों की निगरानी करते हैं और जागरूकता को बढ़ाते हैं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, तो अगला है हमारा वे सरकारी कार्यों की निगरानी, सॉरी, झारखंड राज्य मानवाधिकार आयोग किसके लिए उत्तरदायी है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, हालांकि इसका राइट आंसर होगा झारखंड में मानव अधिकारों से संबंधित शिकायतों की जांच करना। ये क्वेश्चन देखने से ही आंसर आपको पता चल जाएगा। अगला है हमारा यहाँ पे भारत में महिला के अधिकारों से संबंधित मुद्दों के समाधान में कौन सी संस्था सहायक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, महिला आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग, और इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं रेखा शर्मा, ठीक है, राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है, रेखा शर्मा। इसका हाँ स्थापना कब हुआ था, उन्नीस सौ तिरानवे में ना, एक बार चेक कर लीजिएगा तो उन्नीस सौ तिरानवे में ही हुआ था ना, मुझे याद नहीं आ रहा कंफर्म डेट। चलिए अब आपके मन में एक जिज्ञासा उठ गया होगा कि इसका सही आंसर क्या होगा। चलिए जो भी है, मानव अधिकारों के संबंध में मीडिया की प्राथमिक भूमिका क्या है? तो मानव अधिकारों के संबंध में मीडिया जो है एक फोर्थ पिलर के रूप में कार्य करती है, यानी कि हमारा ऑप्शन देखिए, उल्लंघन की रिपोर्ट करना और सार्वजनिक जागरूकता बढ़ाना, ठीक है। तो मीडिया का काम ही जागरूक करना लोगों के बीच में और रिपोर्ट करना और सूचना का सही प्रसारण करना, जो भी ऑप्शन में रहे वैसा आपको मार देना है, ठीक है। नेक्स्ट आगे देख लेते हैं। अरे बाप रे, लेकिन यहाँ पे तो पोल खोल रहा है, सही चीज़ तो यही बोल रहा है। <laughs> मतलब देखा जाए अगर किताबी भाषा को छोड़ दिया जाए तो ये बात सही है कि ऐसी जानकारी को सेंसर को करना जो सामाजिक अशांति पैदा करता है, एकदम सही बात है, ठीक है। <laughs> लेकिन यह क्वेश्चन आपका मौखिक तौर पे सही है लेकिन किताबी रूप से गलत है। किताबी रूप मीडिया का क्या है कि यह जागरूकता बढ़ाती है, ठीक है, और लोगों के बीच में समानता लाती है, लोगों को जागरूक करती है। लेकिन वास्तविकता में देखा जाए तो मीडिया जो है ना लोगों को लड़ा देती है, ये हिंदू ये मुसलमान, आज हम लोग बात करने वाले हैं, बताइए आपका प्रमुख बाबा कौन है, धर्म कौन है, इस साला एकदम <laughs> मतलब लड़ा देता है एकदम। जैसे जानिएगा कि एकदम एक दूसरे का जानी दुश्मन है, लेकिन वैसा कुछ नहीं है। रियल लाइफ में देखिए मेरे भी बहुत सारे मुस्लिम फ्रेंड्स हैं, ठीक है, बहुत सारे आ, मतलब दूसरे भी धर्म के फ्रेंड हैं, ठीक है, मुस्लिम है कि जैन फ्रेंड है, ठीक है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन वास्तव में लगता है यार उन लोग मीडिया का बात सुन के किस साल आ रही, इन्हीं लोग तो लड़ा रहा है, ठीक है। तो वैसा कुछ नहीं, मीडिया के चक्कर में मत पड़िएगा, हम लोग सब आपस में बहुत अच्छे से रहते हैं। अगला है एन एच आर आई, ठीक है, एन एच आर आई, यार कम से कम अच्छा से लिखो भाई, एन एच आर आई, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, national human rights, sorry N H R C है ना, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, ठीक है, फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कैसे की जाती है, तो एक समिति की सिफारिश क्या भारत के राष्ट्रपति द्वारा, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है हमारा भारत में महिला आयोग का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो देखिए सभी क्षेत्रों में महिलाओं के लिए समान वेतन, ना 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 ना, महिलाओं को मुफ्त कानूनी सहायता नहीं रे भाई, मुफ्त में देने लगेगा तब तो हो गया। महिलाओं के खिलाफ अत्याचार के शिकायत की जांच करना, ठीक है, तो ये इसका सही काम है, लेकिन फ्री में कुछ काम नहीं होगा। देखिए आदमी बोलता है कि जीवन में भगवान कभी भी, ऊपर वाला भगवान अल्लाह जो भी है, ठीक है, कि हमें दो आदमी से पाला मत पड़ाइएगा। पहला एक आपका डॉक्टर से, ठीक है, आदमी डॉक्टर से बच के रहना चाहता है, डॉक्टर घर नहीं जाना चाहता है, और दूसरा पुलिस कानून वगैरह से, ठीक है, पुलिस और कोर्ट कचहरी से बचाइएगा। ये दो चीज़ से आदमी लफड़ा में पड़ना नहीं चाहता है यार, क्योंकि पैसा जो है ना इसमें पूरा चूस लेगा जितना पैसा है आपका, ठीक है। <laughs> तो इसीलिए कोर्ट कचहरी पुलिस कानून इस सब से मतलब आदमी का तो भला हो चाहे ना हो, लेकिन जो वकील है, जज है, उन लोग का भला होगा भाई, ठीक है। चलिए, मानव अधिकारों का अर्थ का क्या महत्व है, ये सब आपका सब्जेक्टिव में आता है। तो इस वीडियो में इतना ही, काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया, थोड़ा सा मेरा भी लेट हुआ, कोई बात नहीं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, आपका आ, क्या एलिमेंट्री कंप्यूटर एप्लीकेशन और ऐसी इंग्लिश हिंदी सबका धीरे धीरे डाल दूंगा, ठीक है, एक एक करके। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, बुक खरीद लीजिएगा और डेली रात को पढ़ते पढ़ते सो जाइएगा, ठीक है, मोबाइल चलाते चलाते नहीं, पढ़ते पढ़ते सोइए।